नमस्कार, हमारे YouTube channel Safal Study IQ में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बताने वाले हैं मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना के बारे में। ये जो मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना है, इस योजना के तहत किन बेरोजगार युवकों को जो है इसका फायदा मिलेगा, इन यानी इसके लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या कुछ मांगी गई है, कितनी राशि मिलेगी, कब कब ये राशि मिलेगी और जो है किन कैंडिडेट्स को ये राशि प्रदान की जाएगी, इससे रिलेटेड सारे डिटेल्स जो है हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से ये फॉर्म है। फॉर्म फिलअप करने से पहले झारखंड सरकार के श्रम प्रशिक्षण कौशल विकास विभाग के द्वारा जारी की गई मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना से रिलेटेड सूचना के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। इसमें जो है सारी जानकारियाँ दी गई है कि मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना से कौन जो है लाभान्वित होंगे और उनके लिए क्या कुछ जो है आपकी शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है, कितनी सारी जो है आपको राशि मिलने वाली है। देख सकते हैं योजना का नाम यहाँ पर दी गई है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना। इसके लिए योग्यता क्या कुछ है तो देख सकते हैं राज्य के विभिन्न विभागों द्वारा संचालित कौशल प्रशिक्षण के तहत अल्पकालीन प्रशिक्षण सरकारी आईटीआई, सरकारी पॉलिटेक्निक एवं अन्य सरकारी व्यावसायिक पाठ्यक्रम जो नेशनल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क यानी एनएसक्यूएफ से अलाइन अलाइन हो, इन सारों में इन से किसी भी जो है स्किल ट्रेनिंग या ट्रेनिंग सेंटर या जो है ये सारे कोर्सेस आपका होना चाहिए। इसके लिए जो योग्यता मांगी गई है। पात्रता इसके लिए कौन होंगे दे सकते हैं तो आवेदक जो है बेरोजगार होना चाहिए, अर्थात आवेदक जो है न तो सार्वजनिक या फिर निजी क्षेत्र से जुड़ा हो और न ही जो है किसी तरह का स्वरोजगार से जुड़ा हो। नेक्स्ट है आवेदक झारखंड राज्य के नियोजनालय में निबंधित होना चाहिए, यानी किसी भी नियोजनालय में झारखंड राज्य के उसमें आपका रजिस्ट्रेशन हुआ हुआ होना चाहिए, चाहे ऑनलाइन हो या फिर जो है ऑफलाइन आपने रजिस्ट्रेशन कराया हो। नेक्स्ट है योजना हेतु चिन्हित पाठ्यक्रम के लिए निर्धारित अर्हताओं के अनुरूप शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, यानी यहाँ पर जो भी शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है इसी के अनुरूप जो है आपकी शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए बोल रही है। नेक्स्ट है इस योजना का लाभ हेतु किसी प्रकार का दोहरीकरण न हो, यानी इस योजना का जो है डबल लाभ आपको नहीं मिलने वाला है, सिंगल लाभ मिलेगा। झारखंड राज्य का निवासी या फिर जो अधिवास यानी डोमिसाइल होना चाहिए, यानी झारखंड राज्य का जो कैंडिडेट्स का लाभ लेने वाले हैं उन्हें जो है झारखंड राज्य का स्थानीय निवासी उसके पास होना चाहिए। स्वयं का जो एक वैलिड खाता या फिर आधार कार्ड होना चाहिए, यानी जो है बैंक खाता होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए कैंडिडेट्स का। वह किसी ऐसे अपराध में अभियुक्त न हो जिसकी जो है वजह से 48 घंटे या उससे अधिक के कारावास की सजा हुई हो। फिर नेक्स्ट है कि नियोजनालय में निबंधन की तिथि को आवेदक की आयु जो है 18 वर्ष से अधिक और 35 वर्ष से कम होनी चाहिए। वहीं पर जो है अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति की उम्र सीमा में जो उनके जो नियम अनुसार जो उम्र सीमा में छूट दी जाती है। और ये जो उम्र सीमा की बात की गई है ये जो है जनरल और ओबीसी लोगों के लिए है।
नेक्स्ट है आवेदन की प्रक्रिया क्या कुछ है, तो आवेदक ने जो जिस विभाग से प्रशिक्षण प्राप्त किया है उस विभाग या संस्थान में विहित प्रपत्र, यानी वहाँ से जिस विभाग से आपने आईटीआई किया है या कौशल प्रशिक्षण किया है या फिर डिप्लोमा किया है, वहाँ से उस विभाग से जो है जितने तो आपके पास इससे रिलेटेड जो भी डिग्रियां हैं या फिर ट्रेड में किसी भी तरह का जो कौशल प्रशिक्षण का सर्टिफिकेट है, इस सभी सर्टिफिकेट और डिग्रियों का जो है मूल प्रमाण पत्र के साथ उनका जो फोटोकॉपी है उन सबको संलग्न करना है। और साथ में जो यहाँ पर हम फॉर्म दिखाएंगे ऑफलाइन फॉर्म, इस फॉर्म को फिलअप करने के साथ ही आपका जो फोटोकॉपी को इसका सभी साथ संलग्न करना है। इन सारे आपका जो स्किल ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट हो या फिर जो आपका डिग्री सर्टिफिकेट हो या डिप्लोमा सर्टिफिकेट हो, इसे संलग्न करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं प्रोत्साहन राशि उपयुक्त अर्थधारी आवेदकों के लिए जो है पाँच हज़ार रुपया प्रति एक वर्ष के लिए जो है यहाँ पर आपको जो प्रोत्साहन राशि मिलेगा वो एक वर्ष के लिए पाँच हज़ार रुपया दिया जाएगा प्रोत्साहन राशि। वहीं पर जो है आपका आदिम जनजाति दिव्यांगों के लिए जो इसमें फिफ्टी परसेंट ज़्यादा मिलेगी उन लोगों को। तो ये कुछ है दोस्तों आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, नियम और शर्तें प्रोत्साहन राशि के लिए। अब हम बताते हैं स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पर देख सकते हैं मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना के तहत सहायता राशि प्रदान करने हेतु आवेदन पत्र, विहित प्रपत्र। सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं स्व अभिप्रमाणित फोटो तिथि सहित, यानी आपका एक जो है पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए जिसमें जो है डेट मेंशन रहना चाहिए कि ये कब का फोटो है, और उसमें जो आपका स्व अभिप्रमाणित यानी उसके ऊपर साइन भी होना चाहिए। सबसे पहले आवेदक या आवेदिका का नाम देना है, यहाँ पर नाम लिखना है, हिंदी इंग्लिश किसी में भी लिख सकते हैं। पिता या फिर आप अपने पति का नाम दे सकते हैं। फिर माता का नाम यहाँ लिखना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट है कि डेट ऑफ बर्थ जो है देख सकते हैं नोट में लिखा हुआ है नियोजनालय में निबंधन की तिथि को न्यूनतम अठारह वर्ष और जो अधिकतम पैंतीस वर्ष होना चाहिए, इसी के बीच आपका जो है जन्मतिथि होना चाहिए। नेक्स्ट है लिंग यानी पुरुष या महिला, इसमें से आपको लिखना है। नेक्स्ट है कोटि, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, S T S C O B C general, वो यहाँ पर लिखना है। विशेष कोटि अगर आपके पास जैसे विधवा, परित्यक्ता, आदिम जनजाति, दिव्यांगता, इस केस में हाँ करना है, अन्यथा नहीं करना है। नेक्स्ट नियोजनालय का नाम, आपने किस नियोजनालय में से निबंधन कराया है उस नियोजनालय का नाम देना है, निबंधन संख्या देना है और निबंधन कब कराया है उस डेट को भी यहाँ देना है। नेक्स्ट है आपका स्थायी पता यहाँ पर लिखना है और पिन कोड भी यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट है आपका वर्तमान पता यहाँ पर लिखना है, साथ में पिन कोड भी लिखना है। नेक्स्ट है डोमिसाइल है तो इस, इसे हाँ करना है, नहीं है तो नहीं लिखना है। नेक्स्ट है आपका मोबाइल नंबर, आधार संख्या यहाँ पर देना है। आधार लिंक बैंक खाता संख्या यानी जो है वैसा बैंक खाता को देना है जिसमें आपका आधार लिंक हो, और कोशिश की जाए कि आपका जो है बैंक खाता से आधार लिंक होना चाहिए, जरूरी है। बैंक का नाम यहाँ पर देना है, जैसे S B I, bank of India क्या कुछ बैंक है। I F S C code देना है, जैसे बैंक ऑफ इंडिया में, बैंक ऑफ इंडिया में जो आपका I F S C code B K I D से शुरू होती है आपके बैंक खाते में होगी, देखिए उसके बाद आपका कुछ होगी I F S C code, और एस बी आई क्या है तो एस बी आई एन करके आपका जो I F S C code रहती है। नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता, तो यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता में उत्तीर्णता परीक्षा, आपने कौन सी परीक्षा उत्तीर्ण किया है, फिर बोर्ड या विश्वविद्यालय का नाम यहाँ पर देना है, जिस बोर्ड से या जिस विश्वविद्यालय से आपने पास किया है, उत्तीर्णता वर्ष किस वर्ष आपने पास किया है एवं माह, फिर प्राप्त अंक आपने कुल जो है कितना प्राप्त किया है, आपके टोटल में से आपने कितना अंक प्राप्त किया है उस अंक को यहाँ पर लिखना है, प्रतिशत को लिखना है, कौन सा सब्जेक्ट में पास किया है उसे यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट यहाँ पर नीचे देख सकते हैं तकनीकी योग्यता, राज्य के विभिन्न विभागों द्वारा संचालित कौशल प्रशिक्षण के तहत अल्पकालीन प्रशिक्षण, सरकारी आईटीआई, सरकारी पॉलिटेक्निक एवं अन्य सरकारी व्यावसायिक पाठ्यक्रम जो national skill qualification framework NSQF align हो से उत्तीर्ण एवं सरकार के द्वारा स्थापित मानकों पर सफलतापूर्वक प्रमाणित होना चाहिए। यानी जो है आपने इन सारे चीज़ों में ट्रेनिंग लिया होगा या फिर आपके पास इन सारे चीज़ों का सर्टिफिकेट होगा, तभी जो है आप इस प्रोत्साहन राशि का फ़ायदा उठा सकते हैं। और ये जो आपने जो सर्टिफिकेट आपके पास है या फिर जो भी कोर्सेस हैं इनका जो है फोटो आपके संलग्न करना होगा, साथ में अटैच करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं शपथ पत्र, यानी आप झारखंड राज्य का स्थानीय निवासी हैं या कि नहीं, आपने आपके पास झारखंड का डोमिसाइल है तो इस चीज़ को आपको शपथ पत्र में भरना होगा। किसी रोजगार या स्वरोजगार से नहीं जुड़े हुए हैं या नहीं, उसका शपथ पत्र यहाँ पर। किसी न्यायालय से किसी अपराध में सजा प्राप्ति नहीं हुई है उसका जो यहाँ पर आपको शपथ पत्र भरना होगा। यहाँ पर अपना नाम लिखना है, मैं आप अपना नाम दीजिएगा, प्रमाणित करता हूँ या करती हूँ, मेरे द्वारा दी गई सभी जानकारी जो है शत प्रतिशत सही है, यदि गलत पाया जाता है तो मेरे ऊपर न्यायसंगत कार्रवाई की जाएगी। यहाँ पर आप अपना जो है सिग्नेचर कर दीजिएगा। तो इस तरह से जो है प्रोत्साहन राशि के लिए आप अपना फॉर्म को ऑफलाइन भर सकते हैं। उसके बाद आप इसे जमा करना होगा न्यूजीलैंड में जाकर, और आपको जो है प्रोत्साहन राशि प्रत्येक साल जो है जो पाँच हज़ार रुपया कही जा रही है वो आपको मिलने लगेगी। धन्यवाद, जोहर, जय हिंद।